हेलो एवरीवन, आज सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में मैं आप लोगों को Software project estimation के बारे में बताने वाला हूं। Software project estimation में कुछ स्टेप्स होते हैं जिसे फॉलो करना पड़ता है और जिस स्टेप्स को हम एक्यूरेट फॉलो करते हैं तो हमारा जो एस्टिमेशन वो इफेक्टिव होता है और सॉफ्टवेयर डेवलप होता है। ठीक है, तो सॉफ्टवेयर डेवलप करने के पहले हमें एस्टिमेट लगाना पड़ता है कि हमारा जो कॉस्ट होगा वो कितना होगा, हमारा जो बजट होगा वो कितना होगा। तो ये जो कॉस्ट होगा ये डिपेंड करेगा ऊपर वाले स्टेप से, यानी कि प्रोजेक्ट का साइज क्या होगा, प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट का साइज क्या होगा, प्रोजेक्ट में कितने लोग काम करेंगे, ठीक है, प्रोजेक्ट कितना समय लेगा। तो ये तमाम स्टेप्स को जब हम फॉलो करेंगे तब हमारा कॉस्ट निकलेगा और बजट निकलेगा, जिसके जिसको करने के बाद हम फिर आगे प्रोजेक्ट जो है डेवलप करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम देखते हैं प्रोजेक्ट Software project estimation का जो डेफिनेशन है उसको हम देखते हैं। आप देखिए स्क्रीन पे जो हमने प्रोजेक्ट Software project estimation की जो डेफिनेशन लिखी है कि it is the process of estimating various resources required for required for the completion of a project. ठीक है, तो किसी भी प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने के लिए जो रिसोर्सेज की जरूरत होती है उसको एस्टिमेट लगाना, उसी एस्टिमेट लगा कर, लगाने की विधि को हम क्या कहते हैं, Software project estimation कहते हैं। ठीक है, दूसरा देखिए आप, effective software project estimation is an important activity in any software development project. किसी भी सॉफ्टवेयर डेवलप जो प्रोजेक्ट होगा, जो भी प्रोजेक्ट हो जिसमें हम सॉफ्टवेयर डेवलप करना है, तो क्या होगा, इंपॉर्टेंट एक्टिविटी, यानी कि वो बहुत खास एक्टिविटी होगी और उस एक्टिविटी के लिए हमारे पास जो एस्टिमेशन होना चाहिए वो इफेक्टिव होना चाहिए। ठीक है, तभी हम कस्टमर के जो रिक्वायरमेंट है उसको फुलफिल कर पाएंगे। So this is the short definition कि Project estimation किसे कहते हैं, प्रोजेक्ट के बजट के बारे में जानना, उसका आंकलन करना, प्रोजेक्ट हमारा क्या होगा, कितना आएगा, कितना समय लेगा और कितने लोग काम करेंगे। ठीक है, चलिए अब हम बात करते हैं इसके स्टेप्स के ऊपर कि स्टेप्स कौन कौन से स्टेप्स फॉलो करना पड़ेगा जिसकी वजह से हम इसमें काम कर पाएंगे अच्छे से। ठीक है, तो आइए बात करते हैं। सबसे पहले देखते हैं टॉप में लिखा हुआ है हमारे स्क्रीन पे, software project estimation encompasses the following steps. ये जो एस्टिमेशन हो, ये ये कुछ स्टेप्स हमने यहाँ पे लिखे हैं, उसको फॉलो किया जाएगा तब हमारा जो है वो एक्यूरेट एस्टिमेट निकलेगा। ठीक है, तो सबसे पहले क्या है, estimating the size of project, project का साइज को एस्टिमेट करना, इसको भी हम आगे, आगे एक्सप्लेन करेंगे। ठीक है, दूसरा जो स्टेप है estimating effort based on man month और मैन आवर, यानी कि एस्टिमेटिंग एफर्ट करना, एफर्ट के ऊपर एस्टिमेट करना है। ठीक है, तीसरा हमारा जो है estimating schedule in calendar days month year based on total man month. ठीक है, यानी हमको क्या करना है, इसमें हमारा टाइम कितना लगेगा, शेड्यूल कितना लगेगा, उसके ऊपर एस्टिमेट करना है। और फाइनल जो स्टेप होगा हमारा, जो मेन स्टेप है, estimating total cost of the project, यानी प्रोजेक्ट में कितना कॉस्ट आएगा उसका हम एस्टिमेट करेंगे। ठीक है, तो हम देखते हैं, इसको एक एक करके फॉलो करते हैं क्या है स्टेप में। सबसे पहले देखिए स्टेप, स्टेप वन पे ऊपर हम बात करते हैं कि सॉफ्टवेयर का साइज का एस्टिमेट करना, ठीक है। Software size may be estimated either in terms of KLOC, that is kilo line code, kilo line code और by calculating number of functions points in the software, ठीक है। यानी सॉफ्टवेयर का जो साइज होगा वो एस्टिमेट होगा कि उसमें कोडिंग जो है वो कितना हजार लाइन का कोड है, किलो मतलब हजार, कितना हजार लाइन का कोड है, या फिर उसको कैलकुलेट किया जाएगा number of function points in the software, कितने फंक्शन पॉइंट्स है। एक्चुअली अगर हमारा प्रोजेक्ट या सॉफ्टवेयर बहुत बड़ा होगा तो हमारा जो किलो लाइन जो कोड है वो ज्यादा होगा, या फंक्शंस उसमें ज्यादा होंगे, ठीक है, जो फंक्शंस काम करेंगे उसमें ज्यादा होंगे, तो उससे हम एस्टिमेट कर सकते हैं कि हमारा प्रोजेक्ट साइज कितना बड़ा है, ठीक है। जितना बड़ा साइज होगा उस, उतने उसी हिसाब से हमारा जो है एस्टिमेट एफर्ट होगा या टाइम लगेगा, ठीक है। तो ये हमारा फर्स्ट स्टेप है कि हम पहले साइज का एस्टिमेट करेंगे, ठीक है। अब ये जो एस्टिमेट का साइज है या जो टाइम है या शेड्यूलिंग है, ये हम लोग इसके बारे में मॉडल पढ़ेंगे। मॉडल यानी कि Software project estimation को फाइंड करने के लिए जो मॉडल होते हैं उसमें हमको देखेंगे कि किलो लाइन कैसे निकालते हैं, पर मंथ कैसे निकालते हैं, मैन पावर कैसे निक-, मैन आवर कैसे निकालते हैं, वो हम लोग मॉडल में देखेंगे, ठीक है। चलें दूसरा स्टेप जो है, the manager estimates effort in terms of personal requirement and man hour required to produce the software. अब पहला जो हमारा स्टेप हो गया कि हमारा प्रोजेक्ट साइज क्या है, उसी पे डिपेंड होगा हमारा एफर्ट कितना लगेगा, ठीक है। और ये तमाम जो काम है ये मैनेजर, सॉफ्टवेयर मैनेजर का काम होगा कि वो एस्टिमेट करे। एस्टिमेट करने के लिए या तो उसको मॉडल, मॉडल के थ्रू तो निकालेंगे ही फॉर्मूला, और दूसरे क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए मैंने लिखा हूँ फ्रॉम पास्ट एक्सपीरियंस। अगर पहले से सॉफ्टवेयर बना हुआ, बना, बनाया गया होगा तो उससे भी हम एस्टिमेट कर सकते हैं कि पहले सॉफ्टवेयर में कितना पैसा, कितना जो एफर्ट लगा था, उसी हिसाब से हम नया जो अभी प्रोजेक्ट जिसमें हम लोग काम कर रहे हैं उसका हम एफर्ट को फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। और ये जो एफर्ट होगा ये मैन आवर या मैन पर मंथ लगेगा, एक महीने में कितने लोग काम करेंगे या पर आवर कितने आदमी काम करेंगे, उस हिसाब से ये जो एफर्ट होता है, एफर्ट एस्टिमेशन सेकंड स्टेप, उसको फॉलो किया जाता है, ठीक है। उसके बाद तीसरा स्टेप जो हमारे पास है वो है शेड्यूलिंग का, जो मैंने आपको शुरू में दिखाया था शेड्यूलिंग का, ठीक है। इस शेड्यूलिंग को हम टाइम भी कहते हैं। Estimating the project scheduling from the effort estimated, यानी जो सेकंड स्टेप हो गया हमारा, कितना एफर्ट लगेगा, कितने लोग लगेंगे, कितने काम करेंगे, उस हिसाब से हमारा जो शेड्यूलिंग होगा उस हिसाब से हमारा टाइम लगेगा, उसको हम आंकलन करेंगे एफर्ट एस्टिमेटेड से, ठीक है। It will generally depend on human resource involve in a process, यानी उस प्रोसेस में कितने लोग, अ, शामिल है, ठीक है, कितने लोग उसमें है, काम कर रहे हैं, उस हिसाब से हमारा टाइम लगेगा। अगर हमारे पास मैन, अ, पावर बहुत ज्यादा है तो टाइम कम लगेगा, ठीक है, तो टाइम कम लगेगा लेकिन कॉस्ट ज्यादा लगेगा। तो वो तमाम चीज को हम किसमें देखेंगे, शेड्यूलिंग में। शेड्यूलिंग के एस्टिमेट करेंगे कितना टाइम लगेगा, कितना कैलेंडर मंथ लगेगा, उस चीज को हम किसमें देखेंगे, शेड्यूलिंग में देखेंगे। जब ये हमारा स्टेप कंप्लीट हो जाएगा तब हम देखते हैं कि हमारा जो प्रोजेक्ट कॉस्ट है या एस्टिमेट कॉस्ट है उसको हम कैसे फाइंड करेंगे, <clears throat> उसको हम कैसे फाइंड करेंगे कॉस्ट को। So it is derived from, तो ये जो कॉस्ट निकाला जाएगा वो जो है या तो प्रोजेक्ट के साइज पे, प्रोजेक्ट एफर्ट कितना, कितना लोग काम कर रहे हैं, प्रोजेक्ट कितना बड़ा है, ठीक है, प्रोजेक्ट में जो हार्डवेयर इंफ्रास्ट्रक्चर जो सिस्टम लग रहे हैं वो क्या है, या फिर ट्रेवल एक्सपेंसेस है। मान लीजिए जो कंपनी है, कंपनी में जो सॉफ्टवेयर जिस लैंग्वेज में मान लीजिए डेवलप करना है और उस लैंग्वेज का जानकार नहीं है, तो मान लीजिए कंपनी जो है अपने एम्प्लॉय को कहीं दूसरे जगह भेजती है ट्रेनिंग के लिए, तो वहां पे जो ट्रेवल एक्सपेंसेस होते हैं वो भी कॉस्ट में ही इंक्लूड किया जाएगा, ठीक है। फिर हम देखते हैं टेलीकम्युनिकेशन कॉस्ट है, जो प्रोजेक्ट डेवलप करने के जो दरमियान जो भी कस्टमर से या जो और लोगों से जो बातें होती है, जो टेलीकम्युनिकेशन यूज किया जाता है, तो उसमें जो कॉस्ट आते हैं उस पर भी हम, उसको भी हम कॉस्ट में इंक्लूड करेंगे। या फिर ट्रेनिंग कॉस्ट है, बाहर से किसी अगर हम ट्रेनर को बुलाएंगे, अपने एम्प्लॉय को ट्रेनिंग देंगे, ठीक है, तो तमाम तरह के कॉस्ट को हम जो है वो इसमें इंक्लूड करेंगे कॉस्ट में। ये हमारा फोर्थ स्टेप था। तो इसको इंक्लूड करने के बाद हमारा जो है वो एस्टिमेट हो जाता है कि प्रोजेक्ट का प्रोजेक्ट कितना समय लगेगा बनने में और उसमें कितना बजट आएगा। तो ये जब तमाम चीज को हम लोग करने के बाद जो बजट है उसको अप्रूव कर देते हैं, ठीक है, उसको अप्रूव कर देते हैं कंपेयर करके कि कस्टमर से हमारा कितना आ रहा है और हमें कितना फायदा होगा, उस हिसाब से अगर हम पॉजिटिव में हैं, हमारा फायदा हो रहा है, तो क्या करेंगे, हम उसको प्रोजेक्ट को अप्रूव कर देंगे। उसके बाद प्रोजेक्ट का जो नेक्स्ट स्टेप होता है उसको आगे करेंगे। तो ये था प्रोजेक्ट Software project estimation. उसके चार स्टेप्स होते हैं, प्रोजेक्ट का साइज है, प्रोजेक्ट का एफर्ट है, ठीक है, उसका शेड्यूलिंग है, टाइम है और कॉस्ट है, ठीक है। अगर इसमें कोई आपको डाउट हो तो आप जरूर हमें बताइए कमेंट सेक्शन में। Thank you very much.